तो आज का हम लेक्चर स्टार्ट करते हैं तो कल जैसे हमने पढ़ा था कि हर लिविंग और लिविंग तिंग को इस अर्थ पे जीने के लिए कुछ की जरुरत पढesian क्यूंकि वह जो भी काम करते हैं हर छिगृर अम्क्राथ से कहां से यह और नरजी आती है जो खाना जो फुड हम करते हैं उसके इंतेरे होता है हमारी बॉडी में ठालता है दिस्ति नरगे करता है जिसकी मदद आप्सफन से हम चम repo Cos imposed प्रोसेश करते वह कोई काम करते हैं तो अचरु प्लांट को भी जरूरदट उन्हीं करते हैं लेकर उनके उंद्र पहुत रैस्पिरेशन तो लेते ही अंदर ऑक चाले पहार शुरता है है dough फोटो pathosynthesis जो पन इस chapter में पढ़नेगे प्नेक घृत्ते हैं भी करते है तो उसके लिए उनर्जीज जरुद पढ़ती तो उस चाप्तर में में रोल है कि हम पढ़ेंगी कि प्लांच बना इजने के साथ के सब्सक्राइच हम समझेंगे इस चाप्टर में तो कल के दिन में हमने यह पड़ा था कि हर निभिंग और गेर Hence हवे में पड़ा था न्यूट्रिशन के मोड पड़े थे की कैसे कैसे न्यूट्रिशन होते हैं तो यौर्ट्रिशन था पहला मोड अदर और्गेनिजम जो है वो अपना खाना सेल्फ खुद बना रहा है है सब्सक्राइब चाहिए अलग किसी और न्यूट्रिशन गा मतलब होता है कि और्ट्रफिक का मतलब होता है है वह dependent है और टुट्रॉफ पर वह खाना बनाएंगे उनसे लेके अपन खाना बखा पाएंगे वह ऐसा और एसा नूट्रिशन जिसके अंदर ऑर्गेनिजम डिपेंडेंट हो आपने खाना के लिए तो उसे उस नूट्रिशन को कहते हैं है तो आज के इस लेक्चर में हम क्या आज के लेक्चर में हम यह पढ़ेंगे कि यह अपना खाना बनाते कैसे हैं तो मैं पहले आपको explain कर देता हूं फिर हम इस chapter के अंदर बुक से पढ़ेंगे तो प्लांट का एक प्रॉसेस होता है जिसका नाम है फोटो सिंथेस वर्ड से मतलब हर चीज में अपन वर्ड से मतलब निकालेंगे अपना जो साइंस है और भी आराम से समझ में आने लगेगा वर्ड से मतलब निकालेंगे तो फोटो सिंथेस फोटो जो वर्ड है ना scientifically उस पोटो को science में light माना जाता है light जब word use करना होता है कई पर भी light white का तो उसकी जगा फोटो लगाते थे science में तो light से synthesis का मतलब होता है किसी भी चीज को बनाना तो light से जब plant अपना खाना बनाता है उस process को बोलते है photosynthesis अब अब अपन बुक से पड़ते हैं अपना लाइन क्या है ग्रीन प्लांट्स एक मिनिट हाइलाइटनर चालू कर लेता है ग्रीन प्लांट्स है वन वेरी इंपॉर्टेंट एडवांटेज ओवर अधर दे कैन मेक देर ओन फूड वाइल मॉस्ट अफ ता अदर लिविंग तिंग्स के क्या कि इन्हें किसी पेडिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा अपना खाने के लिए वह खुद अपना खाना सकते हैं वाइल मतलब उस समय जो दूसरे और्गेंजम से दूसरे लिविंग फिंग्स है वो उनको डिपेंडेंट रहना पड़ेगा कि भाई जो प्लांट है वह अपना खाना बनाएं फिर उससे अपन खाना खा सके लेकर है ना तो यह बहुत बड़ा एडवांटेज जैसे ग्रीन प्लांट्स के पास में अगर आपने के बिना नहीं रह सकते हैं अगर अपने विस्काइड ग को खाना को हाना बनाना पड़ेगा तो सबसे इंपोर्टेंट और सबसे बड़ा सो मैनुफेक्टरिंग प्रोसेस मतलब ऐसा हर वो प्रोसेस जिसके अंदर कोई चीज बनके तयार हुए उसे बोलते हैं मैनुफेक्टरिंग प्रोसेस तो जो फोटो सिंथेसिस है यह दुनिया का सबसे बड़ा और इस अब आपको बता देता हूं जैसे की यह इसमें यह फोटो वर्ड पी एच ओटी यह इस फोटो का मतलब होता है लाइट और यह जो सिंथेसिस वर्ड इस सिंथेसिस का मतलब होता है बाना तो ऐसा प्रोसेस जिसके अंदर कुछ खाना बन रहा हो यूजिंग लाइट लाइट को यूज करके तो उस प्रोसेस को बोलते हैं यह चालू करने से पहले आपको पूरा फोटो सिंथेसिस का प्रोसेस समझा देता हूं देखो एक जो प्लांट होता है ना उसके चार सबसे इंपॉर्टन पार्ट्स होते हैं एक उसकी रूट्स दू क्या है है अपनी जो रूट्स है ना वह रूटैडा क्या काम करते हैं अपने यूज जईतै उपसके बाद आती यह स्टैम है इस लीफ के उपर एक बहुत बड़ा प्लांट का आर्गन मतलब जैसे कि अपने अंदर होते हैं तो एक हिसापसे यह स्टैम के अंदर जो लिफ से उसके उपर उर्गन्स होते हैं जिसे बोलते हैं क्लोरोफिल क्या करते हैं इस सबसे में चीज क्या होती है क्लोरोफिल की यह इसे ग्रीन कलर प्रोवाइड करते हैं अपने लीफ पे गिरती है तो यह जो इसको कर ले तो उसको करते हैं जो लीफ होती ना इसके उपर होता वह जगाह हो सकता है कुछ छेद होते चुटी-छूटी जिसको बोलते हैं इस टॉमेटा के अंदर छेद की वज़े से यह जो अपनी हवा है अपना जो कार्बन Dioxide मतला अंदर की तरफ ले सकते हैं और जो बढ़ जाता है वेस्ट वाला उसको बाहर निकाल लेते इस स्टॉमेटल पोर से कार्बंड़ाइय उकसएड को लगाता अंदर लिया और रूटप्स ने जो वाटर था उसको उपर की तरफ लिया अब यह जो संलाइट है ये क्या काम आती है शो अपने कार्बंड़ाइय उकसएड और उकसएड ऑर लिया प्लान्ट के और वाटर इन दोनों को मिक्स करके मिला देता है समझ लिए ना कि जो अपना रूट से पानी आ रहा है और स्लीव से जो करण क कर देता है और कम्बाइन करने के पाद एक फूड बनता है जिसको बोलते हैं ग्लूकोस यह उसका एनर्जी उसका इनर्जी प्रोवाइडर जो एनर्जी देगा और वह उसके अपने फंक्शन कर पाएगा तो जो जरूरत होती उतना ग्लूकोस तो रख लेते हैं और बाकी का इस टोर करके रखते जो ज़रोत होती हो दो लगा देते हैं एनर्जी बनाने में बागी का स्वेश्य करके रखते हैं अब अपने इस चैप्टर के इसाब से यह प्रोसेस था पुरा फोटो सिंथेसिस का आप मैं आपको बुक की लैंगज से समझाता हूं जो आपको और क्लिय कर ले समझ में आ जाएगा है ना तो क्या है इन फोटो सिंथेसिस दस संस्लाइट एनर्जी इस कैप्चुर्ड वाइग लोफिल ग्रीन सब्स्टेंस इन प्लांट्स स्पेशली देयर लीप्स जो मैंने समझाय था फोटो सिंथेसिस के प्रोसेस में जो क्लोरोफिल्स होती ह है उसके अंदर वह सनलाइट को ट्राप कर लेती है क्राप्चर करके अपने पास रखती है है यह जो क्याप्चर वाड़ है इसका मतलब होता है किसी भी चीज़ को पकड़ना थिक्या जो सन की एनरजी होती है वह यूस की जाती है वाटर को सॉइल से खीचने के लिए अलब सॉइल को जो वाटर आता है सॉइल से उसको कारबन डाय ऑक्साइड के साथ में कमबाइन करने के लिए एयर से कारबन डाय ऑक्साइड आई सॉइल से पानी आया रूट्स ने खीचा कारबन डाय ऑक्साइड लीव से आई इसको कमबाइन करने के लिए यह सन की लाइट जरूरी होती है ठीक है दफूड मेक बाइदे कॉम्बिनेशन इस अशुगर कॉल्ड ग्लूकोस ठीक है इस इसे जो शुगर बनती है उसे कहते हैं ग्लूकोस जो की काम आता है energy प्रोवाइड करने में ग्लूकोस इस यूस्ट बाइद प्लांट्स पॉर्डग रोट्व और रिपेर ऑफ इड्स पार्ट जो ग्लूकोस जो है वह उस प्लांट की ग्रोथ के लिए और उसके रिपेर ब जैसे कि अभी मानलो एक प्लांट अच्छा सा उगरा था उसके आपने डाली तूड़ तो उसका एक पार्ट जो है वह तूट गया अब उस डाली को धीरे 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 वह रिपैर करने के लिए एनर्जी की जरूरत पड़ेगी वह कौन देगा ग्लुकोस देगा उसकी आज के दिन आपने मानलो दस रूटी खाए आपकी बाड़ी को जरूरत से साथ रूटी तो पहले साथ रूटिया लगा लेकिए साथ रूटियों का एनर्जी बना के सप्लाइए कर देगा और जो बच्छी तीन रूटी उसको स्टोर करके रख लेगा है ना जो अपन मूट आज के अंदर का जो होता है कि जुद्धा जाते अलावा जब जाता है उसको स्टोर कर लेते कांपर रूट्स में और स्टेंब में पोटो संथेसे अल्सों इल्स अब में आपको समझाता हूं कि आप शबने सुना होगा अपन हुमन बिंग्स के लिए ऑक्सिजन बहुत इंपोर्टेंट होती है और बिल्कुल उल्टा होता है प्लांट्स में उसमें क्या होता है कि जो कार्बन डाय ऑक्साइड है ना उसकी ज़रूरत होती है पूरी बॉड़ी के अंदर हर प्रोसेस के अंदर तो जो प्लांट है वह कार्बन डाय ऑक्साइड को अंदर लेती है और उसके बाद जो ऑक्सीजन बच जाता है कार्बन डाय ऑक्साइड क्या होता है CO2 और oxygen होता है O2 तो CO2 में carbon dioxide जितना भी यूज़ करना होता है उतना यूज़ कर लेता और oxygen जो ओड़ जाता है फिर इस photosynthesis की process से उस oxygen को बहार भी निकाल दिया जाता है पनागे समझते हैं photosynthesis is a complicated process although an equation can be used to sum up what occurs and equation is the scientist's short hand for describing a reaction this is the equation for photosynthesis देखो यह जो process हाना इसको सबसे simplest way में समझाने के लिए जो scientists थे उन्होंने एक equation बनाए equation में समझ जाएंगे तो बहुत simple रहेगा है ना तो photosynthesis का process मैंने क्या समझायता है जो water आता है उसको लेते और जो carbon dioxide आता है उसको लेते sunlight की मदद से वो दोनों combine होते हैं एक साथ combine होने के बाद में glucose बनता है और oxygen बाहर ना carbon dioxide जो खाने के लिए यूज हो गया और oxygen से समझते हैं कैसे पहले काम करता हूं मैं इसको erase कर देता हूं ताकि आप लोग confused नहों कि अब यह अपन क्या पड़ रहे हैं यह हो गया आपका और इस इरेश है बहुत पास्ट होता है बहुत बजेट अपने वास है है यह है अब देखो carbon dioxide जो अपना air से आता carbon dioxide उसके अंदर जुड़ता है water किसकी मदद से sunlight और chlorophyll क्लोफिल क्लोफिल क्या मदद करता है इस sunlight को capture करता है फिर यह जो sunlight होती है वह use होती है इन दोनों को कि इन दोनों को combine करने के लिए यह दोनों combine होने के बाद क्या बनाते हैं glucose बनाते हैं और glucose बन जाता है उसके बाद जो carbon dioxide का oxygen बच जाता है इसको body से बाहर निकाल दिया जाता है तो यह जो पूरा एक process है इसे बोलते हैं photosynthesis हैना आगे समझते हैं इन photosynthesis carbon dioxide enters the leaves through the stomata stomata are openings in the surface of leaves stomata also permit oxygen to pass out the leaf into the air stem के जो leaves होती है उसके उपर छेद होते बहुत सारे जिसको क्या बोलते हैं stomata बोलते हैं यह stomata क्या काम आता है ठीक है यह था फूरा process photosynthesis का एक बार और मैं आपको आराम से डंग से recap में समझाता हूं photosynthesis का process क्या आता है इस process के अंदर जो अपने roots है वो soil से पानी को लेकर उपर भेजते हैं जो sleeves है वो chlorophyll को chlorophyll जो होता है उसके पर वो sunlight को एक साइट में trap करके रखते और जो stomata होता है उसके अंदर से carbon dioxide अंदर जाता है तो plants अपना खाना बनाने के लिए carbon dioxide और water को यूज करते हैं यह plant के यह के बाद यह तोनों जब मिलते हैं तो जो sunlight है उसको chlorophyll छोड़ देता है और जो sunlight है वो आके in carbon dioxide और इसको mix कर देता है combine कर देता है जिसकी वज़े से जो खाना बनता है जो उनका एक sugar बनता है जिसे बोलते हैं glucose यह glucose क्या है energy provider यही energy प्रोवाइड करता है हर चीज के जाती है कुछ वेस्ट सा वेस्ट बढ़ जाती है जो छोड़ दिया जाता है जो अपन के लिए काम आता है अपने लिए का माता है यह ता पुरा फोटो सेंथिस का अब हम इसके बाद में hetero-trops के बारे में यह तो ऑट्रॉप्स घ्रीन फ्लाट्स के से बनाता है अब परसा तो कल मिलते हैं बाई खुश रहो सारे थोड़ा बहुत पढ़ते भी रहो है ना बाई थैंक यू